अम्मी जान, हमारे अब्बू कहाँ हैं? हमें अब्बू के बिना कुछ अच्छा नहीं लगता। सब परिंदे हम पर हंसते हैं, हमारे अब्बू कहाँ गए हैं? हाँ बहन, मैंने भी कई दिनों से भाई को नहीं देखा। खैरियत तो है, कहाँ गए हैं? कुछ बता के नहीं गए क्या? आपके शौहर को मैंने देखा ही नहीं है, कहाँ गए हैं? अई बहन, क्या बताऊँ, हम जंगल में खाना खाने के तलाश में थे। चिंटू का बाप भी मेरे साथ घूम रहा था, बहुत खुश था। अचानक चिंटू के बाप का पाँव फिसल गया। देखते देखते चिंटू का बाप एक गड्ढे में जा गिरा। मैंने बच्चों को उठाया और एक बड़े से दरख्त पर जा बैठी। मैंने वहाँ देखा कि एक जो चिंटू का बाप था वो एक खड्डे में गिरा पड़ा, उसका पाँव फंस गया। देखते देखते मैंने सोचा कि उसको चलो मैं छुड़ाती हूँ, इसके पाँव को मैं निकालती हूँ। लेकिन मैंने देखा कि दो शिकारी भागते भागते दूर से आए जंगलात से। उन्होंने मेरे शौहर को पकड़ लिया और पकड़कर मेरे ख्याल से उसे ले गए कहीं दूर। हो सकता है उसे मार दिया हो या उसे कहीं बेच दिया हो या किसी पिंजरे में कैद हो, कुछ पता नहीं। मैं शहर भी गई थी उसे ढूंढने के लिए, लेकिन उसका कुछ पता नहीं चला। कौवा भी गया था मेरे साथ, लेकिन कौवे को भी उसका कुछ अता पता ना चला। बच्चे बहुत बीमार हैं। बच्चे पूछते हैं कि हमारा अब्बू कहाँ गया, कुछ बता के नहीं गया। अरे बहन, तुम्हें क्या बताऊँ, बिन बाप के बच्चे कैसे पालते हैं ये तो सिर्फ मैं ही जानती हूँ। उन लोगों को क्या पता जो इनके बाप को पकड़ के ले गए। बहन, मैं दुआ करूँगी कि आपके शौहर जल्दी वापस आ जाएं और अपने ख़ानदान में खुश रहें। उन्हें ऐसे लोगों को भी रहम करना चाहिए कि इनके बाप को पकड़ ले कि ऐसे परिंदों को नहीं पकड़ना चाहिए।